हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिकल एग्ज़ाम जो आपका 22 अगस्त को होने जा रहा है। आपको किन बातों का ध्यान रखना होगा एग्जामिनेशन हॉल में जाने से पहले और एग्जामिनेशन हॉल में, ताकि वहाँ पर कोई भी कियोस्क क्रिएट ना हो, आप नर्वस ना हो। तो बात करते हैं हम सबसे पहले एडमिट कार्ड के बारे में। आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं HPPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। वहाँ से आप अपने प्रोफाइल में लॉगिन करें, एडमिट कार्ड को डाउनलोड करें। एडमिट कार्ड आपका कलर्ड फॉर्म में भी हो सकता है, ब्लैक एंड वाइट फॉर्म में भी हो सकता है, बट उसका जो प्रिंट है वो रीडेबल होना चाहिए और आपके पास एक रीसेंट फोटोग्राफ होना ज़रूरी है क्योंकि वो वहाँ पर अफिक्स होता है। बात करते हैं हम फोटो आईडी को भी आपको लेके जाना होगा गवर्नमेंट का, like Aadhaar card, voter card और आपका पैन कार्ड हो सकता है, पासपोर्ट हो सकता है या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है। बात करते हैं आपको और किन बातों का ध्यान रखना होगा। आपको एग्जामिनेशन हॉल या जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वहाँ पर एक घंटा पहले पहुँचने को कहा गया होता है। जनरली पेपर आपका ग्यारह बजे से स्टार्ट होगा तो आप दस बजे से लेकर साढ़े दस तक वहाँ आराम से पहुँच सकते हैं। आप इजीली अपने सेकेंड सेंटर को लोकेट कर लीजिए और ख़ुद को वहाँ पर कंफर्टेबल कर लीजिए। बात करते हैं फिर आपका जब स्क्रीनिंग होगी, आपके जो भी गैजेट्स होंगे, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, वो आपको बाहर ही रखने होंगे, तो अपना बैग साथ में लेकर जाएं। और आप बात करते हैं किस तरीके से आपके पास पैटर्न रहेगा। तो जनरली जो भी देखिए पेपर वन में आपकी जो मार्किंग होगी वो आपकी नेगेटिव मार्किंग हुई ज़ीरो पॉइंट फाइव की। टोटल आपके पास फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे और इसके जो है वो हंड्रेड मार्क्स होंगे। Every question will be of two marks, तो आपके पास हंड्रेड मार्क्स का पेपर आएगा, फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे और नेगेटिव मार्किंग होगी पॉइंट फाइव। जनरली आप चार ऑप्शंस देखते हैं, बट यहाँ पर पांच ऑप्शन आपकी ओ एम आर शीट में होंगे। अगर आप किसी भी आंसर क्वेश्चन को आंसर नहीं करना चाहते हैं तो आपको उसका ऑप्शन ई सर्कल करना होगा। ये मैंडेटरी है। अगर आप सर्कल ई मैंडेट फिल नहीं करते हैं, मार्क नहीं करते हैं, तो आपके फिर भी पॉइंट फाइव जो है वो डिडक्ट होगा। तो आपको इन चीज़ों के बारे में ध्यान रखना होगा। बात करते हैं हम इस तरीके से आपके पास ये मेरी कार्बन कॉपी है, इस तरीके से आपके पास इंटरफेस होगा। तो यहाँ पे जैसे अगर हम बात करते हैं जो भी आपका रोल नंबर होगा, मान लीजिए वन टू थ्री फोर, यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर डालना है डिजिट्स में। बात करते हैं एप्लीकेशन नंबर, आपके एडमिट कार्ड पर एप्लीकेशन नंबर होगा वो आपको यहाँ पर डालना है डिजिट फॉर्म में ही। बुकलेट सीरीज आप सभी को पता है। जो भी आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा, जैसे आपका HPPSC का निगम विहार, तो आपको इस तरीके से वहाँ पर डाल देना है। पेपर वन में आप करेंगे आ, पेपर वन, वहाँ पर लिखा होगा आपके डॉक्यूमेंट्स के साथ में, तो पेपर वन आपको यहाँ पे फिल कर देना है। ये आपको लेटर्स में ही डालना है। फिर बात करते हैं हम रोल नंबर, यहाँ आपको यहाँ पर भी आपको रोल नंबर फिल करना है और इसके साथ में ही नीचे को आपको अपने जो है सर्कल को वह फिल करना होगा। सीरीज़ आपको पता है, एप्लीकेशन नंबर आपका यहाँ पर फिर से आएगा। यहाँ पर आपको इन्विजिलेटर के सिग्नेचर होंगे, ये आपको छोड़ देना है। यहाँ पर आपके अपने कैंडिडेट सिग्नेचर होंगे। बात करते हैं हम यहाँ पर, देखिए इस तरीके से आपके पास पाँच ऑप्शंस होंगे फॉर एवरी क्वेश्चन। मान लीजिए आपको फर्स्ट क्वेश्चन का आपको कोई भी आंसर नहीं करना है तो आपको यहाँ पर ऑप्शन ई जो है वो सर्कल इस तरीके से करना होगा। तो इन चीज़ों के बारे में आपको ध्यान रखना होगा और अगर आपने कुछ भी गलत कर दिया तो जनरली करेक्शन पेन वो अलाउड नहीं होते, तो कोई भी कुछ भी आप फिल करें, सोच समझ कर फिल करें। इन केस आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप अपने एग्जामिनर से पूछ सकते हैं, बट आपको option E option E mandatory है। अगर आप किसी क्वेश्चन को आंसर नहीं करना चाहते हैं, आपको आंसर नहीं पता है, तो ऑप्शन ई आपको सर्कल करना ही होगा, अदरवाइज आपके 0.5 जो है वो डिडक्ट होंगे। और पेपर वन में पेपर वन में आपको मेरिट में आना होगा। यहाँ पर कोई भी एज कोई भी प्रीरिक्विजिट नहीं है कि आपको 35 मार्क्स लानी है। पेपर वन में आपका डिपेंड करता है कि आ, कितनी सीट्स हैं, तो पेपर वन में मेरिट में आए, जिस हिसाब से भी आपका पेपर रहेगा। पेपर टू आपका सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो आई होप आपका कोई भी अगर जो क्वेरी थी वो मैंने रिजॉल्व की है। इन केस आपकी और भी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और आप सभी को मेरी तरफ से एग्ज़ाम के लिए good luck, give your best. मिलता हूँ आपसे बाद में, टेक केयर।